अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं रेशमा। मैं welcome करती हूं आपका tammos kitchen में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल वर्की पूरी, नमकीन वर्की पूरी बनाएंगे। फ्रेंड्स, आज बहुत ही टेस्टफुल लगेगी ये खाने में। इस दिवाली में इसे ट्राई ज़रूर करिए। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल tammos kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं हमने इसे बनाया कैसे है। हमने लिए 2 कप मैदा, 1/4 टीस्पून जीरा डालेंगे, सफ़ेद जीरे का इस्तेमाल की हूँ। 1/4 टीस्पून हम इसमें डालेंगे कलौंजी, अगर नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। इसमें डालेंगे अजवाइन हाफ टी स्पून। अजवाइन का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स इसमें, इसलिए थोड़ी सी ज़्यादा डाली हूँ अजवाइन। इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून से थोड़ा सा कम काली मिर्चों का पाउडर। नमक डालेंगे हाफ टी स्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए नमक। अब इसमें डालेंगे खाने वाले चम्मच से 4 चम्मच तेल। हमने लिए हैं 2 कप मैदा, इसमें हमने 4 चम्मच डाले हैं तेल। आप इसमें फाइन सूजी भी डाल सकते हो फ्रेंड्स, 4 चम्मच मैं नहीं डालूंगी, बिना सूजी के भी ये काफ़ी अच्छा बन जाता है। अच्छे तरीके से हम इसे मिला लिए हैं। अब हाथों से मिक्स करेंगे। हमने इसमें मोइन डाला है तो अच्छे तरीके से हम आटे में लगा लेंगे। और इस तरह से मुट्ठी बांधकर चेक करिए कि हमारा मोइन सही है या नहीं। हमारी मुट्ठी बन जाएगी आटे की तो समझ लीजिए कि मोइन सही है। अब थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि इसका हमें थिक डो बना लेना है फ्रेंड्स। इसे हमें आधे कप पानी से भी कम पानी में इसे गूंद लेना है। थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालिए। इसका डो हम उस तरह से बनाएंगे जैसे हम समोसे का डो बना लेते हैं। हमने थिक डो बनाकर साइड में रख दिए हैं फ्रेंड। ढक्कन कवर कर कर एक बाउल लेंगे, उसमें लेंगे 3 चम्मच मैदा, खाने वाले चम्मच से 3 चम्मच मैदा लिए हैं और 3 से 4 चम्मच घी डालेंगे। इसमें ज़्यादा पतला नहीं डालना है, मतलब कि घी थोड़ा कम ही रखेंगे, ज़्यादा पतली स्लरी टाइप नहीं बनाना है फ्रेंड्स। हमने घी और मैदे को मिक्स कर कर बाउल में साइड में रख दिए हैं। हमने आधे घंटे बाद ये डो निकाल लिए हैं। डो को हमने रेस्ट दिए थे, इसी के वजह से डो थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसे हम अच्छे से मसलेंगे, रगड़ रगड़ कर मसल लीजिएगा, बिल्कुल नहीं लगाना है फ्रेंड्स।
पानी
अच्छे तरीके से मसल लिए हैं हमने इसे 5 मिनट के लिए। फिर इसकी ऐसी रोटी टाइप बनाकर छोटी छोटी लोइयाँ बना लिए हैं। ये देखिए, जैसे हम रोटी के लिए पेड़े बनाकर रखते हैं उसी तरह से हमने पेड़े बनाकर रखे हैं, लेकिन पेड़े को खुला नहीं रखना है, उस पर ढक्कन कवर कर कर रख दीजिए, वरना पपड़ी जम जाती है फ्रेंड्स। अच्छे तरीके से हम इसे थोड़ा सा दबाते हुए बेलेंगे क्योंकि हमारा ये डो थिक है और इसे थोड़ा जोर लगाना पड़ता है बेलने के लिए। इस तरह से हमने इसकी एक रोटी बना ली है फ्रेंड्स। सारी रोटियां हम इसी साइज़ से बना लेंगे। अगर कोई रोटी थोड़ी सी छोटी बड़ी हो जाएगी तो खींच कर बड़ी कर लेंगे। हमने सातों रोटियाँ बना लिए हैं, ये देखिए इस तरह से। अब लगा लेंगे जो हमने मैदा और घी मिलाकर रखे थे, इस पर अच्छे तरीके से लगा लीजिएगा उंगली की मदद से। हम इसमें ब्रश का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हाथों से ही इसे फैला देंगे फ्रेंड्स। हाथों से काफ़ी अच्छा लग जाता है इस पर। इस तरह से हम इसे फैला देंगे। फिर दूसरी रोटी लेकर इसके ऊपर इस तरह से रख देंगे। अगर कोई साइड से अगर आपकी रोटी छोटी लग रही है तो ऐसे इस तरह से आप थोड़ी सी बड़ी कर लीजिएगा। फिर दूसरी रोटी पे जो हमने ऊपर से रखे थे उस पर भी वही घी और मैदा लगा देंगे। फिर दूसरी रोटी रखेंगे। इस तरह से प्रोसेस करेंगे हम। सारी रोटियां इस तरह से रख देंगे और ये जो ऊपर वाली रोटी रहेगी इस पर हम अभी नहीं लगाएंगे घी और मैदा। इसे थोड़ा सा हमें बेलना है, थोड़ा सा पतला करना है फ्रेंड्स।
और अब हम थोड़ी सी बड़ी रोटी बनाकर जो हमने रोटियां रखे थे उसे बेल लिए हैं, बड़ी रोटी कर लिए हैं। उस पर हमने फिर से घी और वो जो मैदा बनाकर रखे थे घोल, उसे लगाकर इस तरह से टाइटली इसे रोल करना है फ्रेंड्स, ढीला नहीं करिएगा। टाइटली रोल करेंगे तो हमारी जो ये पूरी बनेगी अच्छी बनेगी, टूटेगी नहीं। ये देखिए इस तरह से रोल करिए। थोड़ा सा हाथों से इस तरह से खींचकर थोड़ा लंबा कर ली हूँ मैं। अब हम इसकी पतली पतली पेड़े की टाइप में कट करेंगे फ्रेंड। जैसे हम पेड़े खाते हैं ना, छोटे छोटे पतले पतले, उसी तरह से हम इसके लोइयाँ कर लेंगे। हमें ये लोइयाँ बनाकर एक बाउल में रखना है। ऊपर से गीला कपड़ा ढक दीजिए, चाहे प्लेट ढक कर रख दीजिए। मैं यहाँ पर प्लेट ढक कर रखूँगी। और हाँ फ्रेंड्स, हम जब आटा लगा कर रख देते हैं, इसका टाइट डो बना कर रख देते हैं, तो इस पर कॉटन का कपड़ा गीला कर कर ढक कर रख दीजिएगा। मैं यहाँ पर प्लेट ढक कर रखी हूँ, आधा घंटा रेस्ट देकर फिर हमने इसकी रोटी बनाकर इस तरह से पेड़े बना लिए हैं। ये थिकनेस के आप देख सकते हैं। इसका शेप थोड़ा सा टेढ़ा है तो मैं हाथों से थोड़ा सा गोल करके ये हथेली से इसे दबा दिए हैं। हथेली से दबा कर ही इसे बेलिएगा। एक पेड़ा लेना है, नीचे रखकर हथेली से दबा दीजिए, प्रेस कर दीजिए हथेली से और फिर इस तरह से बेल लीजिए। ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली रखनी है। और ये साइज़ की हमने इसकी पूरी बना लिए हैं। सारी पूरियाँ इसी साइज़ से बना लेंगे। तेल हमने गरम किए हैं। अब फ्लेम को रखेंगे मीडियम। तेल को पहले हाई फ्लेम पे गरम करिएगा। तेल जैसे ही गरम हो जाएगा फ्रेंड्स, फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम। मीडियम फ्लेम पे हम पूरियाँ सेक लेंगे, इसे तलेंगे बहुत अच्छे तरीके से। अल्टी पल्टी करते हुए हम इसे पूरियों को फ्राई कर लेंगे फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स, इस दिवाली में आप मिठाई के साथ में इस namkin puri को भी ज़रूर बनाइएगा। आपके फैमिली में आपके मेहमानों को सभी को पसंद आएगी फ्रेंड्स ये पूरी। और ये पूरी फ्रेंड्स 15 से 20 दिन, एक महीने तक के नरम नहीं होती है, वैसे ही खास्ता लगती है खाने में। और इसका टेस्ट आपको खारी की तरह लगेगा। इसका मसाले वाला टेस्ट बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, यकीन मानिएगा, इसे ज़रूर ट्राई करिए। इस दिवाली पर मैं चिवड़ा चकली हर चीज़ बनाऊंगी फ्रेंड्स। सब रेसिपी आप बनाइए और आपके फैमिली के साथ में एंजॉय करिएगा। तो फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी में अगर आपको कोई चीज़ अच्छी नहीं लगी है तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं इंप्रूव करूंगी फ्रेंड्स। लेकिन रेसिपी मेरी ट्राई ज़रूर करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूंगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.